अब बच्चाओ अब क्या लगा था शेहर आ जाएगी तो हम तुझे ढूडने ही पाएंगे अब बच्के कहां जाएगे बच्चाओ अब जान काड़ी में बैठ चल चबड़ो मुझे लाना बदकर चुप कर चल काड़ी भगा चल दी कॉन है वे तो अबे सुन अगर तू एक शेर है और वो लड़की तेरा शिकार है तो पता है मैं कौन हूँ देख उस लड़की को भूल जा आखरी बार कह रहा हूं निकल जाए तुझ जानता है हम कौन है हमारी पहुंच नहीं जानता है क्या मेरा घूसा खाने से पहले सब लोग यही डायलॉग बोलते हैं जितना वक्त ये फाल्तु बखवास करने में जायक यह उतने वक्त में मैं तुझे तो बार मारता बहुत क पहुत मैं हर दुझे अर खितना वह बार में मारता जाता है वक्ति वे लुड़ एफवास ऑरस जाता है ह। बएव predictive थे बार कहе है बुझे टे चैने फो ढडीत करने में जाल्तु इंतने लायकın हैं तो जाइए व .. एवासरे आँ फन बड़ कहां जा रही है यही रुको देवा का छोटा भाई यहां भी पहुँच गया मार देते उसे अभी नहीं और वो कान है देवा का दोस्त होगा दोस्त होटा तो अपनी जान खत्रे में नहीं डालता वो जरूर मदद के लिए पुलिस को फोन करता यह जरूर देवा पर अपनी जान लुटाता है यही है वो लड़का जो हमारी देवा का जीवन साथ ही बनेगा पापा आप आप क्या जलो मैं नहीं जाओंगी एक शब नहीं चलो सर ये लड़की मुझे कुछ सहीं नहीं लग रही है फेक्टरी के आर् में कुछ और ही हो रहा है सर मैं इंडिया फेक्टरी के लिए नहीं आया हू selfie दिव्या के लिए आयरा का? दिव्या के नाम पे अपनी फेक्टरी पर केस करवाने वाला मैं हूँ उसके पापा को फोन करके यहां बुलाने वाला भी मैं ही हूँ मेरी कहानी की शुरुआत दिव्या से ही होती है और मेरी कहानी का अंद भी दिव्या से ही होगा दिव्या चलो आओ चुपकार तेरी नाक के नीचे से यह भाग गई क्या खाक देख भाल करेगा तू इसकी तू बोल रहा है अपनी गर्वती पत्नी को निकालने की दरिंदगी की है तुने तुझे इसे बेटी कहने का आख नहीं है चल जा बस कीजिए पापा और आप भी मामा जी यही वज़ा थी मेरे भागने की अकर दोबारा आप लोग लड़े तो इस बार मैं भागूंगी नहीं सीधा जान दे दूगी वो कौन था जिसने दिव्या की जान बचाई पता नहीं कौन था पर उस लड़के ने छोटे मालिक की हड़ी पसली एक कर दी तुम लोग देखते रहे उससे पंगा लिया तो वो आपको नारियल की तरह छील के पी जाएगा भाया वो लड़का कौन है कहां से आया है उसकी पूरी कुंडली चाहिए मुझे इसका मतलब है कि आप विदेश से अपनी फैक्टरी के लिए नहीं उस लड़की के लिए ये क्या राज है इस कहानी की शुरवात मेरी मां से होती है मुझे लगा मेरी सगाई से मेरी मां को खुशी होगी लेकिन मेरी सगाई के बाद पता चला कि वो बहुत दुखी है देखा मा अरादिया ना आपको मैंने ऐसा गेम खेला कि आप चारों खाने चित हो गई मैंने तुम्हारी शादी को लेकर कितने सपने देखे थे सोचा था अपनी पसंद की बहु लेकर आऊंगी सोचा मेरी गलती तुम सुधार लोगे अब क्या कह रही है वा क्या है मैंने तुमसे बहुत बड़ी बात चुपाई है और वो ये कि मैं अनात हूँ छे साल की थी तब ही माता पिता गुजर गए बापू नहीं मुझे पहला पोसा है उनके परिवार ने मुझे बहुत प्यार दिया बेटा ये सालों पूरानी बात है मेरे और बापू की पिता अच्छे दोस्त थे पिताजी के गुजरने के बाद बापू और उनके भाईयों ने मेरा ख्याल रखा बापू के एक बचपन के दोस्त थे उनका नाम था बल्ली ठाकुर बल्ली ठाकुर की चार बहने थी दोस्ती को रिष्टेदारी में बदलने के लिए मेरी शादी बल्ली ठाकुर से तै हुई और उनके बेहनों की शादी बापू और उनके भाईयों से तै हुई मेरी पढ़ाई खत्म होते ही बल्ली के साथ मेरी शादी होने वाली थी इस पीज बापू और उनके भाईयों की शादी हो चुकी थी पर मुझे तुम्हारे पापा से प्यार हो गया था, मुझ मेहमत नहीं थी, बापू को ये सच बताने की, इसलिए मैंने बल्ली को सब बता दिया तुम ये क्या कह रहे हो? मैं ये शादी नहीं कर सकता सारी तयायय हो चुकी है, सारे नियोते बढ़ चुके है, तुम इंकार कैसे कर सकते हो? तुम्हारी बेहने और हम सब कितने खुश थे कुंडली के मुताबिक हमारी शादी नहीं हो सकती शादी नहीं होई तो उसकी बदनामी होगी वो मैंने जानता लेकिन मैं ये शादी नहीं कर सकता माफ लिए बल्ली ने हमारी शादी कोट में करवा के हमें गाउं से बाहर भीज दिया बल्ली ठाकुर के बहुत उपकार है हम पर बापो को ये बात पता चल गई और बल्ली से रिष्टा तोड़ लिया निकल यहां से मेरी बहन को भगा कर उसकी शादी करवादी मैं कभी शमा नहीं करूँगा तुझे अब मैं इसका दंड तेरी बहनों को घर से निकाल कर तुझे दूँगा पती होते हुए भी तेरी बहने विद्वा का जीवन व्यतिक करेंगी अपनी बहनों को उस हालत में देखकर तुझेवन भर खून के आशू रोईगा चलो निकलो निकलो यहां से जाओ निकलो उस वक्त बल्ली की बड़ी बहन पेट से थी उन्होंने एक प्यारी सी बेटी को जनम दिया बापू बच्ची को घर लाना चाहते थे पर बल्ली ने देने से इंकार कर दिया बात अदालत तक चली गई अदालत ने ये फैसला लिया कि बच्ची हमेशा के लिए मां के पास रहेगी पर उसके पिता महिने में एक बार उससे आकर मिल सकते हैं उसी दिन के बाद मैंने एक फैसला लिया था कि तुम्हारी शादी मैं दिव्या से करवाओंगी ताकि जो गलती मैंने की है उसकी माफी मांग सको तो इस बारे में मैंने बल्ली से बात की सरस्वधी, तुम्हारे इस फैसले से कुछ भी बदलने वाला नहीं है तुम तो जानती ही हो तुम्हारे लिए सब के दिलों में नफरत घर कर चुके है दिव्या को बहु बनाने का सपना छोड़ दो मेरे वज़स से दोनों की दोस्ती टूट गई सोचा था ये रिष्टा करवा के अपना प्रैस चित कर पाऊंगी पर सब को चुल्टा हो गया नहीं रो मत इसमें तुम्हारी कोई गल्ती नहीं है मा तुम्हारी ये धोरी ख्वाहिश को मैं पूरा करूँगा माफ करना मा मैं पैसे कमाना तो सीख गया पर रिष्टे बनाना नहीं सीख पाया मैं अपने देश वापस जाऊंगा और उन लोगों का भरोसा जीत कर दिव्या को इस घर की बहु बना कर रहूंगा फिर मैंने दिव्या से जुड़ी जानकारी निकालने की कोशिश की तब मुझे ग्रीन आर्मी के बार में बता चला फिर मैंने एक प्लान बनाया हे आप लोग कौन है मेरे बहिया भुपेंद्र, नागेंद्र, देवेंद्र और धर्मेंद्र जीतेंद्र नहीं है मैं कैसे मान लूँ के तुम दिव्या से सच्छा प्यार करते हो आप कहें तो साबित करके दिखा दो कैसे करोगे जैसे आप चाहें तुम्हें मार डालूं तो कब और कहां अगर किसीने दिव्या परांक उठाई तो बर्बात कर दूँगा उसे उसे खुश रखोगे उसे पलकों पर बिठाऊंगा दामाजी इतनी जल्दी मानगे पहली बार देख के ही पसंद कर लिया था जल्द ही तुम दोनों की शादी करवा दूगा सर दरसल दिव्या मुझसे थोड़ी सी नाराज है मुझे आपसे बस कुछ दिनों की महलत चाहिए मैं सब संभाल लूँगा हलो पापा बेटी मैंने तुम्हार लिए एक अच्छा लड़का देखा है वो तुम्हें हर खुशी देगा देखिये पापा बस मुझे जूटे वादे करने वाले लड़के बिल्कुल नहीं पसंद देखिये बहुत ही अच्छा लड़का है बीटी तुम्हे जरूर पसंद आएगा मेरी बात मानो और उससे एक बार मिल लो ठीक है और तो कुछ नहीं है रही ठीक है बाकी काम हम लोगों ने कर लिया है किसका फोन था बिटा वो पापा ने मेरे लिए एक लड़का देखा है और वो कल मिलने के लिए आ रहा है तो उसको मना कर दो मैं तुम्हारे लिए उससे भी अच्छा लड़का लाँगा पापा और आपके संबंध पहले ही बहुत खराब हैं उन्हें और खराब मत कीजिए मैं उस लड़के से मिलनू तो ही अच्छा है देखो ये क्या कर रही है इसे खुद पता नहीं है इसके बाप का भीजा हुआ कोई भी लड़का है तो उसे रवाना कर दो और अगर अड़ जाए तो खत्म कर दो लगता है लड़का इसी गारी में है जाओ जाके खतम कर दो से क्हा का तो मौस कर दो कि अ के अ कर दो व हमारे सामने ये दो डंडियां लेके हावा में ऐसे वैसे घुमाने से तु एक्षेन हीरो नहीं बन जाएगा बहुत दिनों से इसका इस्तमाल नहीं किया कोई ढंका मिला ही नहीं क्यों न तुम पर ट्राइ करो डर तो नहीं जाओगे न इस खिलोने से को डरेगा तो चल आजा दो-दो हाथ हो ही जाएं देखते हैं आज तुम्हारे यह हथियार जीते हैं या मेरा यह खिलोना तुम्हारा नक्षा बिगाड़ देता है हेई बामा हां माँ कि में नहीं जाए हाई सब अपनी अपनी शेट उतार कर बैठ जाओ तो बच्चों इस खिलोने से क्या सीखा हर खिलोना बच्चों की खेलने का नहीं होता आप जैसा भूला भाला दिखने वाला आदमी भी कभी कभी खतरनाख हो सकता है सेहत से तो गुंडे नहीं लगते हो साल में एक बार एक बार तो समझ में आ गई तुम में से कोई भी यह काम करना नहीं चाहता है मैं तुम सबका बैंक अकाउंट खुल आऊंगा और हर एक के खाते में 10 लाग डाल दूंगा अपने परिवार की अच्छे से देख भाल करो और इमान्दारी का काम करो आप महान हो, हम गुंडगर्दी नहीं करेंगे, आज से हम वही करेंगे जो आप कहेंगे